Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों फाइनली वो दिन आ गया है जिस cyclone के बारे में, जिस चक्रवात के बारे में आप पिछले कुछ दिनों से लगातार सुन रहे हैं, आज वो लैंड होने वाला है गुजरात के कोस्ट पर। और ध्यान रखिएगा, ये जो cyclone है इसका प्रोनाउंसिएशन किया जाएगा बिपोरजॉय। ये अगर आप देखोगे बिपारजॉय लिखा हुआ है, लेकिन क्योंकि इसका जो नाम है वो बांग्लादेश की तरफ से आया है। यहाँ पर जो समूह है देशों का वो अलग-अलग नाम की पूरी सूची देते हैं और जो अगला नंबर होता है वो तय किया जाता है। तो यहाँ पर बांग्लादेश का नंबर था और इसीलिए बांग्लादेश ने जो नाम दिया था बिपोरजॉय, और इसका जो अर्थ होता है बंगाली में वो है बेसिकली डिजास्टर। तो एग्जैक्टली आपको देखने को मिलेगा ये जो cyclone है पिछले कुछ दिनों में बहुत ज्यादा सीवियर हो गया है और सुपर cyclone की तरफ बढ़ने की ओर में है। वो मैं आपको सब कुछ आगे बताऊंगा, लेकिन ये जो Arabian Sea आप देख रहे हो ना, ये भारत के वेस्टर्न साइड में, यहां पर बेसिकली क्या है, ये अभी तक का सबसे लंबा cyclone बताया जा रहा है। तो आखिरकार ये इतना डेडली क्यों है, क्यों इसकी इतनी चर्चा हुई है और आज जब ये लैंड होगा तो क्या हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं? आज शाम तक, ऑल्दो आज दोपहर तक बताया जा रहा था कि लैंडिंग होने वाली है, लेकिन फाइनली आज शाम तक जो है ये Gujarat Coast को हिट करने वाला है। इन सब के बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप यूपीएससी 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो नाइनटीन्थ ऑफ जून से studyiq एक बड़ा कदम ले रहा है। यहां पर तीन लाइव बैचेस एक साथ, एक तो प्योर इंग्लिश, प्योर हिंदी और इंग्लिश बैच आप जो भी आप ज्वाइन करना चाहते हो, जिसके अंदर प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू तक की पूरी आपको तैयारी कराई जाएगी। तो जल्दी से हमारे वेबसाइट ऐप पर जा सकते हैं, वहां पर जाकर यूज करना है कोड अंकित लाइव ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। ध्यान रखिएगा इसके अंदर सभी क्लासेस लाइव होंगे, पर्सनल मेंटर दिया जाएगा और सबसे खास बात यह है कि आपको कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं है, टेस्ट सीरीज से लेकर सब कुछ आपको मिलने वाला है। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। ये आप देख सकते हो इसका पूरा पाथ जो है कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। और ये अगर आप देखोगे जो गुजरात वाला ये जो कोस्ट है यहां पर एग्जैक्टली यहां पर अभी आपको करंटली ये cyclone देखने को मिलेगा और बहुत धीरे धीरे रफ्तार से यहां पर आगे बढ़ रहा है ये। लेकिन फाइनली आज शाम को 6 बजे तक, जैसा कि मैं आपको बता रहा था, गुजरात का ये वाला जो हिस्सा है वो काफी बड़े पैमाने पर इंपैक्ट होने वाला है। और स्पेशली जो लोग कोस्टल एरियाज में रहते हैं, ऑल्दो लगभग 45,000 से 50,000 लोगों को रेस्क्यू किया गया है, वहां से हटाया गया है, शिफ्ट किया गया है, ताकि जो भी, अ, नुकसान है उसको कम से कम किया जा सके। और यहां पर ऑलरेडी जो पूरा सौराष्ट्र और कच्छ वाला कोस्ट है, जो ऑरेंज अलर्ट है वो आईएमडी ने, इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने जारी कर दिया है। ध्यान रखिएगा, यूजुअली क्या होता है जब भी कोई cyclone जो है Arabian Sea में आता है, ये Arabian Sea आप देख रहे हो, यहां पर ज्यादातर क्या होता है ना वो पाकिस्तान की तरफ शिफ्ट हो जाता है, लेकिन बहुत कुछ ऐसे होते हैं यहां पर भारत की तरफ भी मुड़ जाते हैं। ऑल्दो ये वाला भी जो cyclone है बिपोरजॉय, वो आपका, अ, जो इंपैक्ट है वो पाकिस्तान की तरफ भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये वाला जो कच्छ वाला ये जो रीजन आप देख रहे हो ना, यहां पर सबसे ज्यादा इसका इंपैक्ट होने वाला है। अब सबसे पहला तो क्वेश्चन आपके मन में यह आता होगा कि आखिरकार ये जो स्टॉर्म्स होते हैं उसको क्लासिफाई कैसे किया जाता है। देखो भारत के अंदर जो इंडियन रीजन अगर आप देखोगे, यहां पर जो मैक्सिमम सस्टेन्ड विंड स्पीड होती है ना, उसके बेसिस पर ये सारी चीजें क्लासिफाई की जाती हैं। यहां पर जो प्रेशर डेफिसिट है, सिस्टम है, उन सारी चीजों का कैलकुलेशन किया जाता है। और फाइनली जो विंड क्राइटेरिया है उसके हिसाब से अगर आप देखो, अगर तूफान की, अगर cyclone की जो विंड स्पीड है 17 एंड 27 नॉट्स के बीच में, नॉट का मतलब होता है बेसिकली अगर हम इसको किलोमीटर पर आवर के हिसाब से देखें तो 1.8 किलोमीटर पर आवर, 1 not होता है बेसिकली, तो 1.8 टाइम्स होता है। तो यहां पर क्या है ना, ये जो विंड स्पीड है अगर ये 17 से 27 नॉट्स है तो ये डिप्रेशन कहलाता है। और अगर यही चीज जो 3 मिनट का सरफेस विंड सस्टेन करता है और इसका अगर स्पीड 28 not से 33 नॉट्स के बीच में है तो हम इसको डीप डिप्रेशन कहते हैं। लेकिन वही चीज अगर 34 नॉट्स के ऊपर हो गया तब हम इसको साइक्लोनिक स्टॉर्म में, अ, बोल देते हैं, ये कहते हैं कि ये साइक्लोनिक स्टॉर्म है। और वही चीज अगर इसका भी जो विंड स्पीड है वो 125 से 135 किलोमीटर पर आवर हो जाए तो इसको वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म में, अ, बोला जाता है। तो अभी अगर आप देखोगे ना, ये अलग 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 जो विंड स्पीड है उसके हिसाब से आप देख सकते हो। अभी प्रेजेंट में अगर आप देखें तो जो, अ, बिपरजॉय है उसको वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म में जो है रखा गया है, जिसकी स्पीड अब लगभग 145 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से है, तो ये इस वाले कैटेगरी में आता है। लेकिन डिपेंड करता है, क्योंकि क्या हुआ है ना, पिछले कुछ समय से ये देखने को मिला है कि ये जो बिपरजॉय cyclone है वो बहुत तेजी से अपने आप को चेंज किया है। पहले इतनी, अ, जो है आशा, मतलब एक्सपेक्टेशन नहीं था कि ये जो cyclone है वो इतना सीवियर हो जाएगा, लेकिन एक्चुअल में ये ऐसा हो गया। अब क्वेश्चन ये है कि ये बिपरजॉय अनयूजुअल क्यों है, वो मैं आपको बताता हूं। देखो क्या है ना कि ये Arabian Sea का पहला cyclone है, इस साल का पहला cyclone है। आपको पता ही होगा काफी कम होता है यूजुअली। क्या है ना, जो cyclone आपको ज्यादातर जो ईस्ट वाला साइड है, जो बे ऑफ बंगाल है भारत के ईस्टर्न साइड में, वहां पर ही ज्यादातर cyclone देखने को मिलता है, क्योंकि, क्योंकि विंड की डायरेक्शन इस तरह से होती है, उसी की वजह से अक्सर आपको उड़ीसा हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, अ, बंगाल हो गया, उधर ही आपको ज्यादातर हिट करते हुए देखने को मिलते हैं। बहुत कम ऐसे होते हैं जो यहां पर जो cyclone है वो भारत को Arabian Sea की तरफ से हिट करें। तो क्या है कि Arabian Sea का पहला cyclone है इस साल का ये, और जैसा कि मैं आपको बता रहा था इसमें एक रैपिड इंटेंसिफिकेशन हुआ था सिक्स्थ जून और सेवेंथ जून को, मतलब 48 आवर्स के अंदर अंदर ये जो cyclone है ना, ये पहले एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन था, जस्ट एक नॉर्मल जैसा था, ठीक है। अब आपको पता ही है कि cyclone भी कैसे बनता है धीरे धीरे, जब जितना ज्यादा ये आपका, अ, अ, समुद्र के अंदर रहेगा और जितना ज्यादा गर्म होगा समुद्र, जैसे Arabian Sea बहुत ज्यादा गर्म हो गया था, तो वहां पर उसकी वजह से क्या है कि धीरे धीरे यहां पर इवेपोरेशन होता है, इवेपोरेशन होने की वजह से यहां पर साइक्लोनिक स्टॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। तो पहले ये साइक्लोनिक सर्कुलेशन था, लेकिन सिक्स्थ जून और सेवेंथ जून को इसके अंदर रैपिड इंटेंसिफिकेशन हुआ, जिसकी वजह से इसकी स्पीड बढ़ गई, cyclone जो है यहाँ पर ये स्पीड बढ़ गई इसकी, और ये वेरी सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म में कन्वर्ट हो गया 48 आवर्स के अंदर। और इससे भी बड़ी बात जो मैं आपको कह रहा था कि it has also sustained its strength for a longer than normal duration. कहने का मतलब यह है कि जैसे कि अगर आप ये मैप में देखोगे ना, तो यहां पर क्या है ना कि जो cyclone है वो कितने लंबे समय तक है वो बहुत ज्यादा, अ, मायने रखता है। क्यों? क्योंकि क्या है ना कि अगर मान लो cyclone बहुत लंबे समय तक अगर ये, अ, सी के अंदर रहेगा तो उतना ज्यादा वहां पर इवैपो-, इवैपोरेशन होगा, उतना ज्यादा इसके अंदर इंटेंसिफिकेशन आएगा, उतना ज्यादा ये सीवियर होता जाएगा। तो आज तक बताया जा रहा है कि पहली बार Arabian Sea में इतनी लंबी देर तक कोई अगर cyclone है तो वो बिपरजॉय हुआ है। मतलब इतने लंबे समय तक जो है कोई भी cyclone जो है Arabian Sea में देखा नहीं गया है, और इसीलिए ये काफी ज्यादा अनयूजुअल है। आईएमडी का जो डेटा है वो शो करता है कि Biparjoy is on course to become the cyclone with the longest life span in the Arabian Sea. अब क्वेश्चन यह है कि ये ऐसा क्यों हो रहा है। देखो यहां पर एक स्टडी कंडक्ट किया गया था पुणे के Indian Institute of Tropical Meteorology के द्वारा। उनका ऐसा कहना है कि जो साइक्लोनिक स्टॉर्म है Arabian Sea में वो और ज्यादा धीरे-धीरे फ्रीक्वेंट होते जा रहे हैं। और इसका मेन कारण भी देखो क्या है, एक और चीज मैं आपको बताता हूं। देखो ये अगर आप देखोगे इधर है आपका Arabian Sea और भारत के, अ, आप इस साइड देखोगे तो वो है आपका बे ऑफ बंगाल, ठीक है। तो यूजुअली क्या होता था कि बे ऑफ बंगाल ज्यादा, अ, वार्म होता था in comparison to Arabian Sea. धीरे धीरे क्या होता जा रहा है कि Arabian Sea भी और ज्यादा वार्म होता जा रहा है। तो जितना ज्यादा ये Arabian Sea वार्म होता जाएगा उतना ज्यादा आपको धीरे धीरे cyclone की संख्या ज्यादा देखने को मिलेगी। तो यहां पर आईएमडी ये जो, अ, अ, जो स्टडी किया गया है, अ, आईआईटीएम के द्वारा, उनका यही कहना है कि बे ऑफ बंगाल के मुकाबले अब धीरे धीरे Arabian Sea जो है वो और ज्यादा यहां पर, अ, वार्म होता जा रहा है और इसी की वजह से यहां पर साइक्लोन्स क्रिएट हो रहे हैं। और इसके साथ साथ स्टडी में यह भी पाया गया कि जो cyclone बन रहे हैं Arabian Sea में वो लंबे समय तक के लिए बन रहे हैं, जैसे कि अभी बिपरजॉय है, ठीक है, तो वहां पर भी जो है ये आपका लंबे स-, समय तक के लिए था, इसी की वजह से ये और ज्यादा इंटेंसिफाई हो गया और वेरी सीवियर cyclone में जो है वो आपका कन्वर्ट हो गया है। और आप देख भी पाओगे पिछले चार दशक में बताया जा रहा है कि 80% इंक्रीज हुआ है in duration of cyclones, with the duration of very severe cyclones having increased by 260%। तो ये साफ-साफ दिखाता है एक major shift in the pattern of cyclone in the North Indian Ocean region. मतलब कि जो cyclone पहले आपको बे ऑफ बंगाल में ज्यादातर देखने को मिलते थे वो अब आपको धीरे-धीरे शिफ्ट होते हुए देखने को मिलेंगे Arabian Sea में। और इसी की वजह से यहां पर जो खतरा है स्पेशली Gujarat Coast के लिए, क्योंकि ज्यादातर क्या होगा ना, जो विंड की डायरेक्शन होती है वो क्या होता है यूजुअली नॉर्दर्न साइड इस साइड जाता है, पाकिस्तान को हिट करता है, लेकिन कुछ-कुछ उसमें ऐसे भी होंगे जो Gujarat Coast को भी यहां पर हिट कर जाएंगे। जो बाकी के कोस्टल रीजन मुंबई और ये वाला जो एरिया आप देख रहे हो ना, यहां पर इंपैक्ट तो आएगा लेकिन उतना नहीं जितना गुजरात के ऊपर जो इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। अब क्वेश्चन ये है कि ये जो लंबे ड्यूरेशन के साइक्लोन्स होते हैं क्या वो ज्यादा डैमेजिंग होते हैं? बिल्कुल, यहां पर आप देख सकते हो जो आईआईटीएम के द्वारा स्टडी किया गया उसके अंदर बताया गया कि जो लॉन्गर ड्यूरेशन वाले cyclone होते हैं, एक तो आप समझिए इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखोगे तो जितना लंबे समय तक cyclone रहेगा, मतलब जो नंबर ऑफ डेज हैं फिशिंग फिशिंग डेज वो आपके कम हो जाएंगे, जो फिशरमैन है उनके ऊपर इंपैक्ट आएगा, उनके लाइवलीहुड के ऊपर इंपैक्ट आएगा। और जितना लंबे समय तक ये पानी के अंदर रहेंगे तो उतना ज़्यादा ये मॉइस्चर गैदर करेंगे, उतना ज़्यादा एनर्जी इसके अंदर आएगी, और जब ये लैंड पर हिट करेंगे तो वो और ज़्यादा डिस्ट्रक्शन लेकर आएंगे। तो इसी की वजह से ये जो लॉन्गर ड्यूरेशन के cyclone होते हैं वो और ज़्यादा डैमेजिंग होते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि आज जब ये बिपोरजॉय लैंडफॉल करने वाला है Gujarat Coast पर, तो इसका हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? देखो, जो आईएमडी के डायरेक्टर हैं उनका ऐसा कहना है कि its damaging potential could be extensive, काफी ज्यादा हो सकता है। ये जो cyclone है it could lead to extremely heavy rainfall, मतलब कि छोटे समय के लिए बहुत ज्यादा रेनफॉल देखने को मिला, 20 सेंटीमीटर और उससे भी ज्यादा 25 सेंटीमीटर तक आपको कुछ समय के अंदर ये रेनफॉल कच्छ वाले रीजन में, द्वारका, जामनगर, पोरबंदर डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिल सकता है। और जो लो लाइंग एरियाज हैं वहां पर flooding की समस्या आपको देखने को मिल सकती है। जो विंड की स्पीड है वो 145 किलोमीटर पर आवर को भी क्रॉस कर सकता है, जिसकी वजह से जो क्रॉप्स हैं, घर हैं, रोड्स हो गए, इलेक्ट्रिसिटी, कम्युनिकेशन पोल, ये सारी चीजें बड़े पैमाने पर इंपैक्ट हो सकती हैं। आईएमडी ने रिकमेंड किया है कि जितनी भी एक्टिविटीज हैं उसको बंद कर दी जाए, और इनफैक्ट ऐसा ही हुआ है। यहां पर ऑयल एक्सप्लोरेशन से लेकर शिप मूवमेंट से लेकर फिशिंग से लेकर सब कुछ एटलीस्ट फिफ्टींथ जून तक के लिए तो पूरा जो है आपका बंद कर दिया गया। इनफैक्ट मैं देख रहा था यहां पर जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, जो वहां पर बिजनेसेस हैं, फैक्ट्रीज हैं, सबको निर्देश दे दिया गया है बंद करने के लिए। जो मेट ऑफिस है उन्होंने ये भी कहा है कि जो सिचुएशन है गिर नेशनल पार्क में, गिर आपको पता है कि it is only known habitat of Asiatic lions, तो वहां पर भी नजर रखने के लिए ताकि वहां पर जो नेचर है उसको बहुत ज्यादा समस्या ना आए। अब क्वेश्चन ये है कि सारे प्रिपरेशन में क्या किया जा रहा है। देखो, एनडीआरएफ की 12 टीम जो है वो ऑलरेडी प्री पोजीशन कर दी गई है, और जो बोट्स हो गए, ट्री कटर्स हो गए, सारे इक्विपमेंट उनको दिए गए हैं। 15 टीम्स स्टैंड बाई पर रखी गई है कि अगर बहुत बड़ी आपदा आती है तो यहां पर वो तैनात रहें पहले। सिमिलरली अगर आप देखोगे इंडियन कोस्ट गार्ड, नेवी, सभी को यहां पर डिप्लॉय कर दिया गया है। हेलीकॉप्टर की मदद जो है, जो भी कुछ चाहिए होगी वो तुरंत यहां पर अवेलेबल कराया जाएगा। एयरफोर्स तक यहां पर लगा दिया गया है सभी बोट्स और रेस्क्यू इक्विपमेंट के साथ। बताया जा रहा है कि 50,000 लोगों को शिफ्ट किया गया है और 24,000 जो बोट्स हैं उनको भी शिफ्ट किया गया है सेफर लोकेशंस की तरफ, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है जो बोट्स हैं वो समुद्र में रहेंगे और जब cyclone आएगा तो ऑब्वियस सी बात है उनको बहुत बड़ा डैमेज पहुंचने वाला था। शेल्टर होम जो है वो प्रिपेयर किए गए हैं, स्कूल्स और गवर्नमेंट रन फैसिलिटीज में फूड पैक्स वगैरह पहले ही प्रिपेयर कर दिया गया है। नरेंद्र मोदी जी ने भी यहाँ पर ट्वेल्थ ऑफ जून को सारा प्रिपेयर्डनेस देखा ताकि इससे निपटा जा सके। देखते हैं दोस्तों, I just hope कि यहाँ पर जब cyclone हिट करने वाला है तो जो जो डैमेज है वो कम से कम हो। देखो डैमेज तो होना है, ये बात साफ है, डिपेंड करता है कि जो cyclone है वो अपनी डायरेक्शन किधर लेता है। ये डायरेक्शन अभी के हिसाब से अगर आप देखोगे तो कच्छ वाला जो रीजन है वहां पर ये हिट करने वाला है पाकिस्तान के रीजन के साथ साथ, लेकिन डिपेंड करता है अगेन एग्जैक्टली क्या होगा वो देखने वाली बात होगी। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो इन चारों में से which has the highest velocity? क्या हरिकेन, टाइफून, टोर्नेडो, cyclone, किसके पास हाईएस्ट वेलोसिटी होती है ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया यूपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live, कोई भी आपको बैच लेना हो। एंड आई होप कि वीडियो आपको समझ में आया होगा, पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।